हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? स्वागत है आप सभी का COMIC WORLD चैनल पर। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं diamondcomics में Mahabali Shaka सीरीज़ की कॉमिक Mahabali Shaka और DAITYON KA KHAZANA का दूसरा और अंतिम भाग। और फिर जहाज़ पर मौजूद प्रत्येक व्यक्ति डाइनिंग हॉल में पहुंच गया। पंद्रह मिनट बाद पूरे जहाज़ पर निस्तब्धता छा गई, क्योंकि पानी एक ऐसी चीज़ थी जो सबने पिया था। किसी ने भोजन के साथ पिया था तो किसी ने विस्की के साथ। और पानी में था एक रसायन जो शाका ने पानी की टंकी में घोल दिया था। जहाज़ पर सवार प्रत्येक व्यक्ति बेहोश था, सिवाय कैप्टन के, क्योंकि उसने वह पानी पिया था जो उसे शाका ने दिया था। कुछ समय बाद एक मिशन सॉरी एक विमान गोल्डन एरो पर उतरा। उसे उतरने के निर्देश कैप्टन ने दिए थे। उस विमान से इंटरनेशनल पुलिस फोर्स का एक अफसर उतरकर सीधा कैप्टन के पास आया। सूचना आपने दी थी? नहीं। वह दुनिया का सबसे शक्तिशाली इंसान था। मैं इस जहाज़ का कैप्टन हूँ और वह पनडुब्बी है। हम सब आत्मसमर्पण करते हैं। हमारा संबंध लाल सितारा से है। हम सब उसी के कर्मचारी हैं। ओह, मगर वह था कौन? ये था, ये उसका सर्टिफिकेट है जो हर उस आदमी को मिलता है जो उसका विरोध करने की कोशिश करता है। उस समय जब आसमान पर खेले हुए चंद्रमा के चारों ओर सितारे मुस्कुरा रहे थे, वह मछलीनुमा पनडुब्बी खूनी घाट पर पांचों घुड़सवारों को नजर आई। देखो, वो लौट आए। धन्यवाद दोस्तों, अब तुम अपने गांव लौट जाओ। जो आज्ञा नागपुत्र। मैं लाल सितारा का चेहरा देखने में सफल हो गया। लगता है उसे पहले भी कहीं देखा था। नाग गुफा में शाका ने एक अलमारी खोली और उसमें से एक एल्बम निकाली। उसमें सैकड़ों तस्वीरें थीं। शायद वह चेहरा इसमें नज़र आ जाए। वह एक एक पन्ना पलटता गया। इसमें से बहुत सी तस्वीरें महाबली शाका ने दुनिया भर के सभी गुप्तचर विभागों से एकत्रित की थी। कुछ तस्वीरें उसने स्वयं ही हासिल की थी। ये सब तस्वीरें उन अपराधियों की थी जो अब तक पकड़े नहीं जा, जा सके थे। और फिर एक तस्वीर पर उसकी निगाहें स्थिर हो गईं। <clears throat> मेरा अनुमान ठीक ही निकला, यही है लाल सितारा। उस तस्वीर पर लिखे कोड नंबर के अनुसार शाका ने अलमारी से एक फ़ाइल निकाली। यह फाइल कई बार मेरे हाथों में आई है और हर बार इसमें कुछ घटनाएं जोड़ी गई हैं। लिखा है, उसका वास्तविक नाम सागर सिंह है। अपने अपराधी जीवन का आरंभ उसने अपने ठे विज्ञान के अध्यापक अर्जुन सिंह के कत्ल से किया। उस समय वह बाईस वर्ष का था। वह फरार हो गया और पहली हत्या के बाद उसने अपने माँ बाप की हत्या गला घोंट कर कर दी। दो वर्ष बाद वह भारत पाक सीमा पर गिरफ्तार हुआ। उसके पास दो करोड़ रुपए के नशीले पदार्थ थे, पर वह दो सिपाहियों की हत्या करके भाग निकला। तीन वर्ष बाद वह लंदन में अपने पूरे गिरोह के साथ गिरफ्तार हुआ। उस समय उस पर पच्चीस हत्याओं, लूटमार, अपहरण तथा तस्करी के दर्जनों अभियोग अभियोग थे, पर अदालत में पहली पेशी पर ही कुछ नकाबपोश मददगारों द्वारा छुड़ा लिया गया।
उसके बाद उसने पाँच वैज्ञानिकों का अपहरण और हत्या की और विभिन्न नामों तथा रूपों में अपने दस वर्ष तक दुनिया के हर मुल्क में अपराध किए। उसे कई अरब शेखों का समर्थन व संरक्षण प्राप्त हो गया और पिछले पाँच महीनों से वह गायब है। स्कॉटलैंड यार्ड पुलिस का दावा है कि उन्होंने भारतीय मूल के इस खतरनाक मुजरिम को एक मुठभेड़ में मार डाला है। कुछ लोगों ने उसकी अधजली लाश की शिनाख्त भी की थी। फाइल पढ़ने के बाद शाका सोचने लगा, पर स्कॉटलैंड गार्ड का दावा झूठा साबित हो गया। वह मरा नहीं था, बल्कि लाल सितारा के रूप में वह एक अत्यंत समृद्ध अपराधी के रूप में जीवित है। पिछली बार जब मैं अफ्रीका के डोंजा जाति के दैत्यों की घाटी में पहुँच गया था, वहाँ जादूगर जोंग की मैंने एक दैत्य के शिकंजे से बचाया था। उस जादूगर ने उस समय एक व्यक्ति का जिक्र किया था। इस प्रदेश में मेरी पूजा होती है। मैं बहुत बड़ा जादूगर हूँ, पर इन दैत्यों ने सदा ही मुझे पराजित किया है। तुमने इनसे मेरी जान बचाई है। सभ्य दुनिया के तुम दूसरे व्यक्ति हो जिसे मैंने अपने जीवन में इस भयानक प्रदेश में देखा है। तुम पहले यहाँ, तुमसे पहले यहाँ जो व्यक्ति आया था वह मेरे पास एक शानदार योजना लेकर आया था। उसने कहा था वह इस प्रदेश के समस्त दैत्यों को समाप्त कर देगा, अगर मैं इस प्रदेश का एक छोटा सा भाग उसे दे दूँ और इस प्रदेश के भयानक जीव जंतुओं तथा नरभक्षी मानवों से उसे सुरक्षित रखूँ। मैंने उसका वह प्रस्ताव स्वीकार कर लिया और फिर वह दोबारा आने को कहकर चला गया। क्या वह दोबारा आया? हाँ, आया था। उड़ने वाली मशीन लेकर आया था वह। उसने बहुत सारे पेड़ काटकर मैदान बनाया और मैंने उस मैदान में यहाँ के लोगों से लकड़ी का एक मकान बनवा दिया। लेकिन अभी कुछ ही दिन पहले वह चला गया, पर वह दोबारा आएगा। मैं उसकी मदद करूँगा, क्योंकि वह यहाँ के दैत्यों का सफाया करेगा। इसी प्रकार मैं तुम्हारी भी मदद करूँगा, क्योंकि तुमने मेरी जान बचाई है। इस समय बताओ तुम क्या चाहते हो? मैं एक महीने से इस प्रदेश में भटक रहा हूँ, पर रास्ता नहीं मिल रहा। मैं सब दुनिया में जाना चाहता हूँ। और फिर अपनी जादुई शक्ति से उसने एक घोड़ा प्रकट कर दिया। उस घोड़े पर बैठ जाओ, ये तो मैं सभ्य इंसानों की बस्तियों तक पहुँचा देगा। इस घोड़े के सवार पर इस प्रदेश की कोई शक्ति हमला नहीं करेगी। इस प्रकार जब मैं सुरक्षित लौट रहा था तब रास्ते में मैंने वह मैदान देखा। तो ये है वह स्थान जहाँ दैत्यों का सफाया करने वालों के लिए जादूगर ने मकान बनाया है। उस समय वह अपने देश की धरती पर वापस पहुँचने की जल्दी में था, क्योंकि वहाँ के वहाँ कोसिमा के बीहड़ों में एक भयानक बीमारी फैली हुई थी। जानवर, पशु, पक्षी तथा मनुष्य सभी उसका शिकार हो रहे थे। उस बीमारी की रोकथाम प्लट्स नामक एक बूटी से हो सकती थी जो सिर्फ अफ्रीका के भेड़ों में मिलती थी। जिस हेलीकॉप्टर पर सवार होकर मैं बूटी लेने गया था वह दुर्घटनाग्रस्त हो गया था। इस प्रकार मैं उस अनजान प्रदेश में फंस गया था। वह बूटी मुझे मिल गई थी पर वापसी का मार्ग नहीं मिल रहा था और भटकते हुए मैं दैत्यों के प्रदेश में पहुँच गया। मगर जादूगर जोंग ने रास्ता बताया। मैं जानता था कि इस बीच कोसिमा के भेड़ों में उस भयानक रोग ने सैकड़ों जानें ले ली होंगी। और सच ही था। मैं वहाँ पहुँचा तो यहाँ के अनगिनत जीव अधमरे हो चुके थे। मैं उनके उपचार में जुट गया। उस समय लौटने की जल्दी ना होती तो देखता कि वह कौन है जो उस भयानक प्रदेश में अपना अड्डा बना रहा है। वह अड्डा निश्चय ही लाल सितारा बना रहा होगा। वह दैत्यों को समाप्त करके हीरो की घाटी का स्वामी बनना चाहता है।
इन सब बातों को सोचकर ही मैंने लाल सितारा को युद्धपोत और पनडुब्बी से अलग कर दिया, ताकि वह उन दुर्लभ दैत्यों को जहाज़ में लदी बारूद से नष्ट ना कर दे। अब वह मुझे वहीं मिलेगा जहाँ जादूगर जोंग ने उसके लिए एक मकान बनवा दिया है, और अब मुझे यहाँ वक्त बर्बाद नहीं करना चाहिए। विमान द्वारा मैं उस प्रदेश में जल्दी से जल्दी पहुँचना चाहता हूँ। यह सोचकर Mahabali Shaka ट्रांसमीटर पर पुलिस कमिश्नर से संपर्क स्थापित करने लगा। इस बीच कमिश्नर साहब को यह सूचना मिल चुकी थी कि शाखा ने लाल सितारा का जहाज़ और पनडुब्बी इंटरनेशनल पुलिस के हवाले कर दी है। और अब जब शाखा ने उन्हें विस्तार से सब कुछ बताया तो वह शाखा के लिए एक विमान की तुरंत व्यवस्था करने के लिए तैयार हो गए। फलस्वरूप दो घंटे बाद ही शाखा वायुयान के वायुसेना के एक विमान में दैत्यों के प्रदेश की ओर उड़ान भर रहा था और वह एक छाताधारी के रूप में वहाँ उतरा। उस धरती पर उतरते ही शाखा को जादूगर जोंग की वह बात याद आ गई। जादूगर जोंग ने कहा था, सभ्य दुनिया के मेरा जीवन बचाने वाले ए महान व्यक्ति, तुम जब भी इस धरती पर उतरोगे मुझे मेरा जादू तुम्हारे आने की सूचना दे देगा। पता नहीं उसके जादू ने अभी उसे बताया या नहीं, लेकिन मुझे उसकी चिंता है भी नहीं। मुझे तो उस मैदान में पहुंचना है जिसमें मैंने लकड़ी का एक मकान देखा था। तभी महान जादूगर जोंग का जीवन बचाने वाले हैं महान व्यक्ति, जादूगर जोंग तुम्हारा स्वागत करता है। जादूगर जोंग, मेरा अभिनंदन भी स्वीकार, अभिवादन भी स्वीकार करें महान जादूगर जोंग। लेकिन तुम यहाँ बुरी भावना लेकर आए हो। तुम यहाँ मेरे सहायक से युद्ध करने और मेरे शत्रु दैत्यों की मदद करने आए हो। जादूगर जोंग की नज़रों में यह भयंकर अपराध है। यह अपराध जो भी कोई भी करता है उस पर जादूगर जोंग का कहर गिर पड़ता है। पर तुमने वायदा किया था महान जादूगर कि तुम मेरी मदद करोगे। मुझे अपना वायदा याद है, इसलिए जादूगर जोंग का कहर तुम पर अभी नहीं गिरा और मैं तुम्हें वापस जाने की सलाह देता हूँ। मेरा यह घोड़ा तुम्हें सुरक्षित इस भयानक प्रदेश की सीमा से बाहर पहुँचा देगा। ठीक है, मैं चला जाऊँगा, पर जाने से पहले मैं कुछ सवालों के जवाब चाहता हूँ। मुझे ये जानकर खुशी हुई कि तुम मेरे विरुद्ध कोई कार्रवाई किए बिना जाने को तैयार हो, इसलिए मैं तुम्हारे हर सवाल का जवाब दूंगा। पर इससे पहले मैं उस महान व्यक्ति का अतिथि सत्कार करूंगा जिसने महान जादूगर जोंग का जीवन बचाया था। मेरा हाथ पकड़ो। और जैसे ही Mahabali Shaka ने जादूगर जोंग का हाथ थामा, वह ऐसे गायब हो गए जैसे वह कभी थे ही नहीं। और अगले ही क्षण, अरे ये हम कहाँ पहुँच गए? ये वही मकान है जो मैंने अपने उस मददगार के लिए बनवाया था जो मेरे दुश्मन दैत्यों का खात्मा करने के लिए यहाँ आ चुका है। पर मैं तुम्हें उससे बाद में मिलवाऊंगा, पहले कुछ खा पी लो। यह कहकर जादूगर जोंग ने ताली बजाई और पलक झपकते ही खाली मेज ताज़े फलों और दूध से भरे बर्तन से सज गई। आश्चर्य है, भोजन? ये कुछ भी नहीं है, पर जो कुछ तुम्हारे सामने असली है, बेहद स्वादिष्ट और शक्तिवर्धक है। खाओ। तो मैं खाता हुआ देखकर मुझे बहुत खुशी महसूस होगी। दैत्यों को काबू करने के लिए अतिरिक्त मैं दुनिया का हर काम क्षण भर में कर देता हूँ। मैं विनाश भी कर सकता हूँ और सृजन भी। मैं देवता हूँ इस प्रदेश का। मगर मैं भी एक जादू जानता हूँ महान जादूगर। उस जादू से मैं वह काम कर सकता हूँ जो तुम नहीं कर सकते। शायद तुम मजाक कर रहे हो। सब दुनिया के जादूगर मदारी से अधिक कुछ नहीं होते। नहीं, इस धरती के देवता महान जादूगर जोंग, मैं ऐसा जादू जानता हूँ जिससे इस भयानक प्रदेश के दैत्य जिनसे तुम भयभीत हो वह मेरे गुलाम बन जाएं, मेरे इशारों पर अपने सिर झुका दें। ये मजाक नहीं, वास्तविकता है। मैं प्रमाण दे सकता हूँ।
तुम झूठ बोलते हो। दैत्यों का प्रदेश अभिशप्त है, वहाँ कोई जादू असर नहीं कर सकता। उस घाटी में जो चमकदार पत्थर यानी हीरे पड़े हैं, वो दैत्यों को तो शक्ति देते हैं, मगर जादू का असर समाप्त कर देते हैं। मैं बहस नहीं करूंगा बल्कि प्रमाण दूंगा। लेकिन इधर इनका वह वार्तालाप लाल सितारा सुन रहा था और उसके सीने पर सांप लौट रहे थे। विश्वास नहीं होता, ये दुष्ट इतनी जल्दी यहाँ कैसे पहुँच गया? ये जादूगर जोंग से भी परिचित है, बल्कि इनकी बातों से लगता है जादूगर जोंग इससे अधिक प्रभावित है। और अब ये क्या बकवास कर रहा है? हिंदुस्तान स्थित मेरे दो नंबर के अड्डे से रेडियो संदेश मिला था कि Mahabali Shaka ने उन पांचों दैत्यों को पराजित कर दिया है जिन्हें मैंने कैद किया हुआ था। अगर सचमुच यह कोई ऐसा जादू जानता है जिससे दैत्यों को गुलाम बनाया जा सकता हो, तो समझो यह जादूगर मेरे हाथ से गया, तब निश्चित ही इस भयानक प्रदेश में ये दोनों मेरी कब्र बना देंगे। इस विचार के मन में आते ही लाल सितारा ने तुरंत अपने दो गनमैनों को बुलाया और उन्हें अपनी योजना समझाते हुए कहा, तुम मेरे साथ रहोगे, जैसे ही मेरा इशारा हो फायर कर देना। बहुत अच्छा मास्टर। इधर जादूगर Mahabali Shaka की बात पर विश्वास करने को तैयार नहीं था। कहीं तुम वैसे ही तो दैत्यों को गुलाम बनाने की बात नहीं कर रहे जैसे मेरे मित्र लाल सितारे ने बताया था? नहीं महान जादूगर, लाल सितारे ने जितने दैत्यों को गुलाम बनाया है उतने ही मनुष्य को पागल बना दिया है। मैं जानता हूँ वह उन दैत्यों को साथ लेकर ही यहाँ आया है, लेकिन तुम देखोगे कि मैं उन दैत्यों से लड़कर उन पर काबू पाऊंगा, उन पर जादू चलाऊंगा और फिर वे मेरे सामने सिर झुका देंगे, मेरे हुक्म का पालन करेंगे। तभी वहाँ लाल सितारे ने प्रवेश किया। Mahabali Shaka के सामने आने का साहस उसे सिर्फ जादूगर जोंग की उपस्थिति के कारण ही हुआ था। क्षमा करें महान जादूगर जोंग, क्या मुझे यह जानने का अधिकार है कि यह झूठा फरेबी और मक्कार आदमी आपको कौन सा पाठ पढ़ा रहा है? यह हमारा अतिथि है लाल सितारा, तुमने इसकी शान में जो अपशब्द कहे हैं उसके लिए क्षमा मांगू। लाल सितारा जानता था कि अगर उसे अपने मिशन में कामयाब होना है तो उसे हर हाल में जादूगर के आदेशों का पालन करना है, अतः उसने तुरंत क्षमा मांग ली। मैं आपके अतिथि से क्षमा मांगता हूँ। अब सुनो लाल सितारा, मेरे अतिथि का दावा है कि ऐसा जादू जानता है जिससे दैत्यों को वश में किया जा सकता है। हम इसके साथ दैत्यों के प्रदेश में जा रहे हैं। अगर आज्ञा हो तो मैं भी साथ चलूं। हम उड़ने वाली मशीन यानी हेलीकॉप्टर से बहुत जल्दी दैत्यों के प्रदेश में पहुंच जाएंगे। जादूगर ने उसे आज्ञा दे दी, क्योंकि दैत्यों के प्रदेश में वह अपने काले जादू की शक्ति के माध्यम से नहीं पहुंच सकता था। और फिर वह अपने दो अंगरक्षकों के साथ उन दोनों को अपने हेलीकॉप्टर में लेकर उड़ चला। महान जादूगर जोंग, क्या यह अच्छा नहीं होगा कि सावधानी के नाते सिर्फ आपके अतिथि को ही नीचे उतारा जाए, क्योंकि ये जादू जानते हैं, इसलिए इन्हें दैत्यों से खतरा नहीं है, जबकि हम और आप जादू नहीं जानते। ठीक है अतिथि, तुम नीचे उतरोगे, मुझे कोई आपत्ति नहीं। Mahabali Shaka को नीचे उतारने के लिए हेलीकॉप्टर नीचे लाया गया। हम तुम्हें देखते रहेंगे अतिथि, ठीक है, लेकिन मुझे शक है जादूगर कि वह दुष्ट कोई चाल चल रहा है।
पास ही एक दैत्य परिजार हेलीकॉप्टर की आवाज़ से उत्तेजित हो उठा था। परिवार हेलीकॉप्टर की आवाज़ से उत्तेजित हो उठा था। उनके उत्तेजित होने का दूसरा कारण यह भी था कि उन्हें मानस गंध मिल रही थी। और फिर उन्हें पता चल गया कि मानस गंध किस ओर से आ रही है। हुम हुम, गुल गुल। Mahabali Shaka अपनी आवाज़ें सुन रहा था। उनकी आवाज़ें सुन रहा था और स्वयं ही उनकी ओर बढ़ रहा था। अतः शीघ्र ही वे आमने सामने पहुँच गए। दैत्य नियम के पक्के थे। दुश्मन एक था, इसलिए दैत्य अकेला ही आगे बढ़ा। उसी क्षण Mahabali Shaka के कंठ से एक भीषण स्वर निकला। और फिर कलाबाजी खाकर Mahabali Shaka उसके पीछे पहुँचा। और अभी दैत्य पीछे घूम भी नहीं पाया था कि शाका ने संपूर्ण शक्ति से दैत्य की गर्दन पर प्रहार किया। ठाक! महान देवताओं की कसम, वह तो देवता हो गहूं के समान दहाड़ रहा है। आज से पहले मैंने दैत्य को इस प्रकार ठिठकते नहीं देखा था। कहीं ये मेरा अतिथि हो गहूं का अवतार तो नहीं है? ये आदमी है या शैतान? उसने सचमुच दैत्य को प्रभावित कर दिया है और ये जादूगर का बच्चा भी उससे प्रभावित होता जा रहा है। उसे देवता का अवतार मान रहा है। इधर Mahabali Shaka ने उछल उछल कर दैत्य की गर्दन के पृष्ठ भाग की एक विशेष नस पर कई प्रहार किए और भीषण स्वर से समूची घाटी को दहलाया। उसके बाद गुम गुम। देवताओं की कसम, दैत्य उनके पैरों में झुक गए। वह वह जरूर देवता होगाऊं का अवतार है। अरे मूर्ख, सुना नहीं तूने? इस उड़ने वाली मशीन को नीचे उतारो। पायलट ने जैसे ही हेलीकॉप्टर नीचे उतारा, जादूगर उससे उतरकर Mahabali Shaka की ओर लपका। मुझे क्षमा करो होगाऊं के अवतार। सुना तुमने? अब वह दैत्यों को मारने के बजाय दैत्यों को वश में करने का जादू सीखेगा। इस प्रकार वह जंगली हमारा मालिक बन जाएगा। फिर हम दैत्यों के खजाने तक कभी नहीं पहुंच पाएंगे। इसलिए अपनी गन संभालो। जो हुक्म मास्टर। और फिर टेलीस्कोप के टारगेट पर जादूगर जॉन की खोपड़ी नजर आने लगी। और काले जादू का महान जादूगर, जिसकी उम्र 200 वर्ष से भी अधिक थी, जो मुर्दों में जान फूंक सकता था, जिसके एक इशारे पर दुनिया की हर वस्तु उसके कदमों में आ गिरती थी, जो माल आंख के संकेत से लाल सितारे जैसे सैकड़ों इंसानों को पल भर में राख बना सकता था, उसका जिस्म अंतिम हिचकी लेने से भी पहले मुर्दा बन गया। तभी मशीन गन ने कहकहा लगाया, लेकिन तब तक शाका दैत्य की ओट में हो चुका था। गोलियां दैत्य के सीने से टकराकर बेकार हो गईं, क्योंकि दैत्य की मोटी और सख्त खाल पर वह बेअसर थी। तर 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 तर। तो ये थी उसकी योजना। जल्दी हेलीकॉप्टर ऊपर उठाओ, वरना दैत्य इसे खाली कनस्तर की तरह तोड़ मरोड़ कर फेंक देगा। वह क्रोधित होकर हमारी ओर झपटता चला आ रहा है।
अरे नहीं, वह वापस आ रहा है, शायद मेरे लिए। निश्चय यही बात है। अब वह मुझे समाप्त करना चाहेगा। बात सही थी। यह अच्छा हुआ कि मैं दैत्य परिवार से दूर था, वरना उन्हें चोट आ जाती। धड़ाम धड़ाम धड़ाम। मैं पागल हो गया। ग्रेनेड ऐसे बरसा रहा है जैसे मैं अकेला न होकर फौज की पूरी बटालियन हूँ। क्या वह जीवित होगा? असंभव। चालीस ग्रेनेड फेंकें और मैंने उसे धुएँ से बाहर निकलते नहीं देखा। और अब हेलीकॉप्टर, और जब हेलीकॉप्टर जा चुका। जब मौत आती है इंसान की सब शक्तियाँ सो जाती हैं। वह इतनी तेज़ी से आती हैं कि पता ही नहीं चलता। अगर मौत आती नज़र आ जाए तो यकीनन तुम जैसे शक्तिशाली जादूगरों की मौत कभी ना हो। और फिर Mahabali Shaka ने पेड़ों ही पेड़ों पर वापसी का सफ़र आरंभ किया। वह अगले दिन सुबह पहुंचा। मैं समय पर पहुंच गया। वह दैत्यों की घाटी पर धावा बोलने की तैयारी पूर्ण कर चुका है, लेकिन स्वयं वह अभी मकान में ही है शायद। Mahabali Shaka का अनुमान सही था। लाल सितारा अभियान पर चलने से पहले अपने सहयोगियों को समझा रहा था। ग्रुप नंबर एक के दैत्य आगे रहेंगे, उनके हाथों में लेजर गनें होंगी। वह गैस मास्क पहने होंगे क्योंकि उनसे आगे हमारे दोनों हेलीकॉप्टर जहरीले धुएं के कम बरसाते हुए चलेंगे, बम बरसाते हुए चलेंगे। ठीक है, अब सब, अब तुम सब तैयार हो जाओ। ग्रुप नंबर एक को मैं रवानगी का आदेश देने जा रहा हूँ। हम आपको तैयार मिलेंगे मास्टर। और मास्टर अभी कमरे से बाहर निकला ही था कि आ उच। वह सब दरवाजे की ओर में झपटे क्योंकि वह चीख उनके मास्टर की थी। कौन था यहाँ? मास्टर कहाँ गए? अभी तो कमरे से निकले ही थे। क्या एक छलांग में गलियारा पार कर गए? अरे ये देखो, मास्टर का दस्ताना। इसका मतलब मास्टर इस कमरे में है, वह मुसीबत में है। तभी, अरे तुम यहीं हो अभी, और यहाँ के फाड़ फाड़ कर क्या देख रहे हो? आप कहाँ थे मास्टर? क्या टॉयलेट से लौटने पर मुझे यह बताना हुआ करेगा कि मैं कहाँ था? अपने मास्टर के इस क्रोध भरी दहाड़ ने उनके होश उड़ा दिए और अब वहाँ से भाग जाना ही सबसे उचित, सबने उचित समझा। वह मेरी आवाज़ से भी संतुष्ट हैं। यह ड्रामा तो सफल हो गया, अब दूसरा ड्रामा शुरू होना चाहिए। लेकिन वह ये नहीं जानते थे कि उनका मास्टर गहरी बेहोशी की नींद में है और जिसे वह मास्टर समझ रहे वह Mahabali Shaka है। Mahabali Shaka उस कमरे का पता लगा चुका था जिसमें जहरीले धुएँ के बम तथा वह बारूद रखा था जिसे लाल सितारा दैत्यों का विनाश करने के लिए लाया था। यह थोड़ा सा पेट्रोल लाल सितारे के इस अभियान की मौत साबित होगी। उसने बहुत सावधानी से उस कमरे का तख्ता उखाड़ लिया था और अब पेट्रोल उलट रहा था उसमें। और फिर माचिस की एक जलती हुई तीली उसने अंदर उछाल दी। फिर एक खिड़की से वह बाहर कूदा तो अकेला नहीं था, उसके कंधे पर असली लाल सितारा भी था। उसी समय मकान के एक हिस्से में भीषण विस्फोट हुआ। धड़ाम! जबकि Mahabali Shaka मकान से दूर रनवे पर खड़े उस विमान तक पहुंच चुका था जिसमें लाल सितारा दैत्यों को लेकर आया था। उधर मकान जल उठा था और जहरीला धुआं चारों ओर फैल रहा था। लाल सितारे के गार्ड इधर उधर भागे, मगर धुआं बड़ी तेजी से फैल रहा था, उसने किसी को नहीं बख्शा।
और जब उस जहरीले धुएँ को हवा अपने साथ उड़ाकर ले गई, तब कुछ गार्ड जंगल में से निकलकर सामने आए। इन सबको लाल सितारा ने जंगल में तैनात किया हुआ था, ताकि वह जंगल के हिंसक जानवरों को मैदान की ओर न जाने दें। ये गड़बड़ हो गई, पर विस्फोट हुआ कैसे? मास्टर को तलाश करो, वह भी बेहोशी होगा। अगर इन सबका तुरंत उपचार न हुआ तो ये मर जाएँगे। पर तभी नहीं, इनमें से कोई नहीं मरेगा। इन सबका उपचार गोल्डन एरो पर होगा। इस दुर्घटना की सूचना मैं भेज चुका हूँ। अब तुम सब मिलकर अपने साथियों और दैत्यों को विमान में ले चलो। लेकिन यह हुआ कैसे मास्टर? कसूर हम में से ही किसी का होगा। अयोध्यागार में आग लगी थी। आग कैसे लगी? ये हम इन सबको होश में लाकर इनसे पूछेंगे। यहाँ रुकना व्यर्थ है। हमारे पास इतना बारूद भी नहीं बचा कि अगर अचानक ही नरभक्षी मानवों की कोई टोली हमला कर दे तो हम उनका मुकाबला कर सकें। नरभक्षी मानवों के हमले की बात सुनते ही वह सब सहम गए और फिर कुछ ही देर में जहरीले धुएँ से बेहोश हुए गार्ड्स व दैत्यों को विमान में पहुँचा दिया गया। पायलट बहुत पहले ही यहाँ लाया जा चुका था। सिर्फ़ वह जानता था कि उसके बराबर में बैठा व्यक्ति लाल सितारा नहीं बल्कि Mahabali Shaka है। जब शाका ने इस मकान में प्रवेश किया था, तब सबसे पहले उसे पायलट ही मिला था। वह एक कमरे में बैठा था। शाका ने उसे विमान में पहुँचा दिया था और पायलट शाका से इतना भयभीत हो गया था कि वह उसका हर आदेश मानने को तैयार था और अब वह पायलट विमान को हिंदुस्तान ले जा रहा था। विमान में बैठे गार्डों को जब ये पता चला कि वह अपने जहाज़ गोल्डन एरो पर नहीं बल्कि भारतीय वायुसेना के एक गुप्त हवाई अड्डे पर उतरे हैं, तो वह हाथ उठाकर विमान से बाहर आने के लिए विवश थे, क्योंकि उनका विमान भारतीय सैनिकों के घेरे में खड़ा था। और Mahabali Shaka वहाँ पहले ही मौजूद अधिकारियों से कह रहा था, दानवों को कहाँ पहुँचाया जाएगा ये मैं कमिश्नर साहब से ये मैं कमिश्नर साहब को बता चुका हूँ। वहाँ इन दैत्यों में फिट मनुष्यों के दिमाग निकाल लिए जाएँगे और पुनः वह दिमाग उन्हीं मनुष्यों को लौटा दिए जाएँगे जिनसे वह निकलने के निकाले गए थे। यह काम वही डॉक्टर करेंगे जो पहले कर चुके हैं। बाद में कमिश्नर साहब ने बताया कि उन्होंने Mahabali Shaka से मिली जानकारी के आधार पर लाल सितारा के उस ठिकाने पर कब्जा कर लिया जहाँ उसके श्रेष्ठ वैज्ञानिकों ने दैत्यों को मनुष्य और मनुष्यों को वनमानुषों के दिमाग दिए थे। और फिर वापसी में, लेकिन कमिश्नर साहब, मुझे जितना दुख वनमानुषों के मरने का हुआ है उतना ही दुख इन दैत्यों के मरने का होगा, क्योंकि जब इनमें से मनुष्य के दिमाग लिए निकाल लिए जाएँगे तो ये भी मर जाएँगे। नहीं महाबली, ऐसा नहीं होगा। क्या मतलब? मतलब ये कि इन दैत्यों के दिमाग लाल सितारा ने नष्ट नहीं करवाए थे, बल्कि उन्हें वैज्ञानिक तरीके से सुरक्षित रखा गया था ताकि उसके वैज्ञानिक दैत्यों के दिमागों का अध्ययन करके अपना ज्ञान बढ़ा सके। इसलिए वह दिमाग पुनः मानवों दानवों को मिल जाएँगे और दानव जीवित रहेंगे, मरेंगे नहीं। और वह दैत्य तुम्हें ही मिलेंगे। तुम इन्हें अपने साथ बीहड़ों में रख सकोगे। मैंने उच्चाधिकारियों को विश्वास दिला दिया है कि इन दैत्यों से भविष्य में जनता को कोई हानि नहीं पहुंचेगी। दैत्य बीहड़ों में एक सुरक्षित स्थान पर तुम्हारी देखरेख में रहेंगे। लेकिन हमारी सरकार दैत्यों के खजाने के बारे में जानना चाहती है। क्या ये बात सच है कि वहाँ एक घाटी है जो बहुमूल्य हीरों से भरी पड़ी है?
ये बात सच है, लेकिन वह हीरे हमारे लिए परमाणु विकिरण से भी अधिक घातक है। उनमें से निकलने वाली किरणों के ही कारण इन भयानक दैत्यों का जन्म हुआ है, वरना ये दैत्य अफ्रीका के भीड़ों में बसे अन्य नरभक्षी मानवों जैसे ही होते। अगर वह हीरे यहाँ लाए गए तो उनमें से निकलने वाली किरणों का प्रभाव यहाँ के लोगों पर पड़ेगा। उनके मस्तिष्क विकृत हो जाएंगे और भविष्य में उनकी जो संतानें होंगी उनमें इन दैत्यों के गुण पाए जाएंगे। लाल सितारे ने शायद उन हीरों का परीक्षण नहीं किया था, तभी वो उन्हें यहाँ लाने की कोशिश कर रहा था। तुम्हें यह बात कैसे मालूम हुई? क्योंकि मैं अपनी पहली यात्रा में एक हीरा वहाँ से ले आया था, उसका निरीक्षण किया था और फिर मैंने वह हीरा नष्ट कर दिया था। अच्छा, अब ये बताओ कि तुमने लाल सितारा को जहाज छोड़कर दैत्यों के साथ क्यों भगा दिया था? ऐसा ना करता तो मैं उसका वहाँ स्थित अड्डा कैसे तबाह करता और उसके उस मददगार से कैसे मुलाकात करता जो यहाँ के दैत्यों को खत्म करना चाहता था? अच्छा, कौन था उसका मददगार? एक जादूगर था जो दैत्यों का दुश्मन था, क्योंकि उसका जादू इन दैत्यों पर असर नहीं करता था। इसका कारण भी उस प्रदेश में पाए जाने वाले हीरे ही थे। उनमें से निकलने वाली किरणें जादू जैसी अदृश्य शक्ति को भी प्रभावित कर देती थी, पर वह जादूगर लाल सितारा के हाथों मारा गया। अब ना कोई उन दैत्यों का सफाया करेगा और न ही दैत्यों का वह खजाना वहाँ से हटेगा। वह घातक खजाना दैत्यों की सुरक्षा में वहीं रहेगा। एक सवाल और, वह यह है कि तुम इन दैत्यों को वश में कैसे कर लेते हो? इसके पीछे सिर्फ यह राज है कि जब भी मेरा किसी दुश्मन से मुकाबला होता है तो मैं उसकी कमज़ोरी ढूंढता हूँ। पहली यात्रा के दौरान जब मैंने जब मैं दैत्यों के बीच फंस गया था तो मेरा मुकाबला दैत्यों के सरदार से हुआ था। तब अचानक ही मेरा प्रहार दैत्य सरदार की गर्दन की एक नस पर हो गया था, जिससे वह एकदम नर्वस हो गया था। बस इसी कारण दैत्य सरदार ने मुझे अपने से ज़्यादा शक्तिशाली समझ लिया और डर कर मेरे कदमों में झुक गया। फिर ऐसे भीषण युद्ध के दौरान मैं भयानक स्वर में चिंगाड़ कर अपने अंदर एक शक्ति एकत्रित करता हूँ। ये मेरी आदत है। दैत्य मेरी उस शक्ति से, उस भयानक दहाड़ से भी प्रभावित होते हैं। बीहड़ों में अपनी इस दहाड़ से मैं हिंसक जानवरों के बीच हो रहे युद्ध को रोकता हूँ, क्योंकि उनके मुंह से बीहड़ के लोगों को हानि पहुंचती है। उनके युद्ध से बीहड़ के लोगों को हानि पहुंचती है। कुछ अवस्था में वह गांव पर हमला कर देते हैं, पर मेरी दहाड़ सुनकर भयभीत होकर वह भाग जाते हैं। इन दानवों में नियम है कि इनकी टोली में जो सबसे ज़्यादा शक्तिशाली होता है दुश्मन पर वह सबसे पहले हमला करता है। अगर वह पराजित हो जाता है तो बाकी सब भी बाकी सब भी पराजय स्वीकार कर लेते हैं। इनकी यह विशेषता मुझे तभी मालूम हुई थी जब मेरा मुकाबला पहली बार इनके सरदार से हुआ था। तुम सचमुच बेमिसाल हो महाबली। तुम्हारे कारनामे हमेशा अद्भुत और आश्चर्य भरे होते हैं, जिनकी कोई मिसाल नहीं दी जा सकती। क्या तुम आज रात मेरी कोठी पर मेरे परिवार के साथ रहोगे महाबली? नहीं, इसके लिए क्षमा करें। कोसिमा के बीहड़ों में बसे जीव जंतुओं का विशाल परिवार मेरी राह देख रहा होगा। मैं उनके बीच पहुंचकर ही संतुष्ट हो सकूंगा। समाप्त। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं और मिलते हैं Mahabali Shaka की किसी अगली कॉमिक्स में अगले वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद।